Hello and welcome to Jwalpa Coaching Classes. तो बच्चों, इस वीडियो में हम CompetencyBased Questions करेंगे और Acids Bases and Salts के, ठीक है। तो ये इसका तीसरा वीडियो है और दो वीडियो इससे पहले बना रखे हैं, ठीक है। तो चलो एक एक क्वेश्चंस, एक एक करके क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या है रहा है, explain why the solution of ammonium chloride and sodium acetate are classified as acidic and basic respectively. Write the chemical equations to support your explanation. देखो क्या रहा है क्वेश्चन में कि आपके पास है अमोनियम क्लोराइड। क्या है? अमोनियम क्लोराइड। तो अमोनियम क्लोराइड क्या होता है बेटे? एन एच, अमोनियम क्लोराइड होता है एन एच फोर सी एल। क्या होता है? एन एच फोर सी एल, ये अमोनियम क्लोराइड है। और सोडियम एसिटेट होता है C H three C O O H, sorry C O O N A. क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि जो अमोनियम क्लोराइड है ये, ये कैसा है? ये एसिडिक है। वहीं पे सोडियम एसिटेट ये कैसा है? ये बेसिक है, ठीक है। पूछ रहे हैं कि क्यों है, और जो भी आप एक्सप्लेनेशन देंगे उसके लिए आप रीजन जरूर दीजिए कि क्या मतलब क्यों है ये, ठीक है। अब जरा ध्यान से सुनो, देखो ये है, पहले अमोनियम क्लोराइड के साथ करते हैं, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड इसको करते हैं, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड देखो इसमें दो पार्ट्स हैं, एक है एन एच फोर और एक है सी एल, ठीक है। वैसे ये एक सॉल्ट है, क्या है बेटा? ये एक सॉल्ट है, ये भी एक सॉल्ट है, दोनों के दोनों क्या हैं? सॉल्ट है, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि ये एसिडिक क्यों है और ये बेसिक क्यों है। तो देखो सॉल्ट कैसे बनता है, जब एक एसिड मिलता है और बेस मिलता है तब सॉल्ट एंड वाटर बनता है। क्या बनता है बेटे? सॉल्ट एंड वाटर बनता है, ठीक है। तो एन एच फोर सी एल बनाने के लिए हमने क्या एसिड यूज किया? एच सी एल यूज किया, और बेस क्या यूज किया? एन एच फोर ओ एच। तो बना हमारे पास क्या? N H four C L plus H two. अब जरा देखो यहाँ पे जो हमारा जो एसिड है ये क्या है? ये स्ट्रॉन्ग एसिड है। कैसा है बेटे? Strong acid. और ये क्या है? ये है वीक बेस। ये क्या है बेटा? Weak base. तो स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से जो सॉल्ट बनता है वो होता है एसिडिक सॉल्ट। कैसा सॉल्ट होता है? एसिडिक सॉल्ट होता है। तो ये जो हमारे पास सॉल्ट गिवन है वो एसिडिक सॉल्ट है। क्यों है बेटे? तो क्वेश्चन में ये पूछ रहा था कि अमोनियम क्लोराइड एसिडिक नेचर शो कर रहा है, क्यों? क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से बना हुआ सॉल्ट है, इसलिए ये एसिडिक नेचर शो कर रहा है। इक्वेशन लिखने, लिखने को कहा था, हमने लिख लिया इक्वेशन। अब जो दूसरा वाला है, दूसरे वाले के लिए भी लिख लेते हैं। दूसरा वाला क्या था?
सोडियम एसिटेट। अब सोडियम एसिटेट किससे बना होगा, तो एसिड यूज किया इसमें C H three C O O H, base use किया इसमें हमने एन ए ओ एच, तो एन ए ओ एच, तो बना हमारे पास C H three C O O N A जो कि एक सॉल्ट है और साथ में एच टू ओ। अब जरा देखो जो ये हमारे पास जो एसिड है ये है वीक एसिड। कैसा एसिड है बेटे? वीक एसिड है। और ये है स्ट्रॉन्ग बेस। क्या है बेटा? स्ट्रॉन्ग बेस है। तो वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से जो सॉल्ट बनता है ये कैसा सॉल्ट होगा? ये होगा बेसिक सॉल्ट। कैसा सॉल्ट होगा? बेसिक सॉल्ट। तो यही चीज हमें बताना था इसमें कि अमोनियम क्लोराइड एसिडिक क्यों है और सोडियम एसिटेट बेसिक क्यों है। तो ये अमोनियम क्लोराइड एसिडिक इसलिए भैया क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस से बना हुआ है, और सोडियम एसिटेट बेसिक इसलिए है क्योंकि ये वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस से बना हुआ है। इक्वेशंस भी लिखने को कहा कह रहा था तो हमने इक्वेशंस इसमें लिख लिया। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि a solution of X turns phenolphthalein pink. एक एक सोल्यूशन है एक्स जो कि फिनोप्थिलीन को पिंक में बदल दे रहा है। Another solution Y turns red litmus blue. ठीक है, when X is mixed with Y the resulting solution turns phenolphthalein colourless. Identify X and Y, explain the observation. देखो क्या है बेटे, अब जरा ध्यान से सुनो। जो एक्स है ये फिनोप्थिलीन को कन्वर्ट कर दे रहा है किसमें? पिंक में। इसका मतलब कौन करता है पिंक में कन्वर्ट? ये करता है बेस। तो इसका मतलब ये क्या है हमारे पास? ये हमारे पास एक बेस है। अगला क्या रहा है कि अनदर सोल्यूशन वाई, वाई जो है ये blue turns red litmus blue. ठीक है, ये रेड लिटमस को ब्लू कर दे रहा है। अच्छा, ये शायद ये यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, ये another solution Y turns blue litmus red होगा, ये ब्लू लिटमस होगा यहाँ पे। ठीक है, थोड़ा सा आप इसे करेक्ट कर लेंगे। ब्लू को कन्वर्ट कर दे रहा है किसमें? रेड में कन्वर्ट कर दे रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है। ठीक है, तो ये ब्लू को कन्वर्ट कर दे रहा है किस चीज में? रेड में। इसका मतलब ये क्या है? ये है एसिड। क्या है बेटा? एसिड। ठीक है, अब कह रहे हैं कि जब एक्स और वाई को मिलाया गया, जब एक्स और वाई को मिलाया गया तो जो फिनोप्थिलीन, जो फिनोप्थिलीन को कलरलेस बना दे रहा था, इसका मतलब यहाँ पे हमारे पास एक सब्सटेंस बन रहा था जो कि एक न्यूट्रल सब्सटेंस होता है। क्या होता है बेटे? न्यूट्रल सब्सटेंस है। ठीक है, तो एक्स और वाई को आइडेंटिफाई करना, तो एक्स क्या है? बेस है। बेस कौन सा ले लेते हैं? एन ए ओ एच, कोई सा भी बेस ले लेते हैं। वाई क्या है? एसिड है। एसिड कोई सा भी ले लेते हैं, एच सी एल। ठीक है, तो एन ए ओ एच जो कि एक बेस है और HCl जो कि एक एसिड है, और बेस और एसिड मिलके बनाते हैं सॉल्ट जो कि एक न्यूट्रल होता है इस वजह से, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या था, a solution X turns phenolphthalein pink, तो फिनोप्थिलीन को पिंक में कौन बदल दे रहा है, base. Another solution Y turns blue litmus red, ठीक है, ब्लू को कन्वर्ट कर दे रहा है रेड। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो रखा था क्वेश्चन में, तो हमने ठीक कर दिया। यहाँ पे ब्लू को कन्वर्ट कर दे रहा है किसमें, रेड में कन्वर्ट कर दे रहा है। तो ब्लू को रेड में कौन करता है, एसिड कन्वर्ट करता है ब्लू को रेड में, ठीक है। अब क्या रहे हैं कि जब एक्स और वाई को मिलाया गया तो सब्सटेंस क्या होगा, जो फिनोप्थिलीन था वो फिर से कलरलेस हो जाएगा। तो फिनोप्थिलीन कलरलेस क्या हो गया, क्योंकि न्यूट्रल सब्सटेंस बन गया, इस वजह से फिनोप्थिलीन कलरलेस हो गया। आइडेंटिफाई एक्स और वाई, एक्स क्या था बेस, वाई क्या था एसिड, और ठीक है एक्सप्लेन द ऑब्जर्वेशन। तो ऑब्जर्वेशन बता दिया आपको कि एसिड और बेस आपस में मिलके क्या कर देते हैं, एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, सॉल्ट एंड वाटर भी बनाते हैं। और ये जो रिएक्शन कहलाएगी, इस रिएक्शन को कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। क्या कहते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। क्या कहते हैं बेटा इसे, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है explain why baking soda is used as an antacid. Write the chemical equation of the reaction of the baking soda with the stomach acid. देखो बेकिंग सोडा होता है क्या बेटे, baking soda, baking soda, baking soda जो कि होता है NaHCO3, जो कि एक बेस होता है। ये क्या होता है, इसके अंदर कैसी प्रॉपर्टी होती है, इसके अंदर बेसिक प्रॉपर्टी होती है। कैसी होती है, बेसिक प्रॉपर्टी होती है। तो इसे कह रहे हैं कि इसे एंटासिड की तरह क्यों यूज करते हैं बेटे। देखो इसको एंटासिड की तरह यूज इसलिए करते हैं क्योंकि ये एसिडिटी को न्यूट्रलाइज करने में हेल्प करती है। अब कैसे न्यूट्रलाइज करती है ये, देखो हमारे पास है NaHCO3, क्या होता है NaHCO3, जो कि बेकिंग सोडा है। अब स्टमक एसिड, स्टमक में कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है, स्टमक में एसिड प्रेजेंट होता है HCl। क्या होता है, HCl। तो कभी कभार क्या होता है, जब हम ओवर ईटिंग कर लेते हैं तो ओवर ईटिंग करने की वजह से जो एसिड होता है उसकी, उसकी मात्रा, उसका अमाउंट ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, पेन होने लगता है स्टमक में, चुभन सी होने लगती है, ठीक है। तो क्या होगा कि जैसे ही हम बेकिंग सोडा को कंज्यूम करेंगे तो क्या होगा कि बेकिंग सोडा HCl के साथ जाके इसको न्यूट्रलाइज कर देगा और बना देगा क्या, NaCl, साथ में H2O बना देगा और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो जब कभी जब कब जब हमारे पेट में ज़्यादा एसिडिटी हो जाएगी तो हम क्या करेंगे, बेकिंग सोडा को यूज़ करेंगे, और बेकिंग सोडा को जैसे यूज़ करेंगे तो क्या होगा, बर्पिंग, बर्पिंग मतलब जैसे डकार आना जिसे कहते हैं, तो डकार आती है वो किसकी वजह से आ रही है, वो कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से आ रही है, ठीक है। तो ये था, ये क्या था, ये बेस था, मतलब इसके अंदर प्रॉपर्टी कौन सी थी, बेसिक, और ये क्या था, ये एसिड था।
ठीक है, तो बेस ने क्या किया है, एसिड को न्यूट्रलाइज कर दिया, सॉल्ट एंड वाटर बना दिया, और जो बर्पिंग हो रही है वो किसकी वजह से हो रही है, वो कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से। तो क्या रहता है कि बताओ बेकिंग सोडा को क्यों यूज किया जाता है एंटा एसिड की तरह, क्योंकि वो एसिड को न्यूट्रलाइज कर सकता है, इस वजह से इसे एंटा एसिड मतलब एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए यूज किया जा सकता है। और इसका रिएक्शन लिखना था तो हमने रिएक्शन लिख लिया कि स्टमक एसिड, स्टमक में कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है, HCl, उसके साथ रिएक्शन लिखना था हमने लिख लिया इसका रिएक्शन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब metal M reacts with cold water to produce a basic solution. कह रहा है कि एक मेटल एम है जो, जो कि कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करके एक बेसिक सोल्यूशन बना रहा है और एक गैस बना रहा है। The gas is ignited, it burns with popping sound, popping sound आता है। Identify the metal M and the gas produce, write the chemical. देखो मेटल तो कोई सा भी यूज कर लो, तो मैं लिख लेता हूँ सोडियम जैसे। इसको हम यूज कर रहे हैं किसके साथ मिला रहे हैं, वाटर के साथ मिला रहे हैं, तो क्या बन रहा है बेटे, मेटल ऑक्साइड बन रहा है, साथ में क्या हो रहा है, हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जा रही है। क्या हो रहा है, हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जा रही है। तो यही जो यहाँ पे जो पॉपिंग साउंड आ रहा है, लिखा ना it burns with a popping sound, तो वो पॉपिंग साउंड किसका है बेटे, वो हाइड्रोजन गैस के का है। आइडेंटिफाई द मेटल, मेटल हमने क्या यूज कर लिया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, ठीक है, तो ये यूज कर सकते हैं। राइट द केमिकल इक्वेशन, तो केमिकल इक्वेशन हमने लिख दिया है ये, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A substance X is added to dilute HCl। एक सब्सटेंस X है जिसको डाइल्यूट HCl के साथ ऐड कर रहे हैं। The gas produced turns lime water milky. ठीक है, देखो lime water milky, lime water क्या होता है, CaOH whole twice, ये होता है। इसको मिल्की कौन बना रहा है, इसको मिल्की बना रहा है कार्बन डाइऑक्साइड बना रहा है। तो इसका मतलब जो हमारे पास जो सब्सटेंस X है ये क्या होगा बेटे, ये कार्बोनेट हो सकता है, तो मैं सोडियम कार्बोनेट लिख देता हूँ, या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट या फिर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। ठीक है, आइडेंटिफाई द सब्सटेंस एक्स, तो एक्स क्या है, सोडियम कार्बोनेट हो गया या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट हो गया। Write the balanced chemical equation for the reaction of X with HCl and explain the turning of lime water milky. देखो क्या है, तो NaHCO3 इसके साथ हमने मिलाया HCl, क्या बना, N A, NaCl plus H2O plus CO2। ठीक है, अब जो ये CO2 है जब इसको हम पास करवाएंगे किसके थ्रू, लाइम वाटर के थ्रू, तो बनेगा क्या, कैल्शियम कार्बोनेट और साथ में H2O। क्या बनेगा? कैल्शियम कार्बोनेट और साथ में H2O बनेगा। तो कैल्शियम कार्बोनेट बन रहा है जो कि मिल्की कलर जो शो कर रहा है, ये जो मिल्की कलर हो रहा है वो कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से हो रहा है, ठीक है। तो आई थिंक इसमें हो चुके हैं क्वेश्चन, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बच्चों इतना ही क्वेश्चंस करेंगे, नई वीडियो में मिलेंगे कुछ और क्वेश्चंस के साथ। तब तक बने रहिए Jwalpa Coaching Classes के साथ। Okay students, bye bye.